Hello my friends, my name is Rahul Singh, again you with me in the new video. दोस्तों इस वीडियो में हम चार पांच टॉपिक पे बात करेंगे जो कि प्योरली आपसे मतलब रखती है और आपके फ़ायदे की है। आ, दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल न्यूज़ के बारे में और आ, जो हम लोग फ़्लाइट्स कर रहे हैं आपके प्यार की वजह से उन फ़्लाइट्स के बारे में कि वो किस तरह से जाएंगी और आपको किस तरह से कांटेक्ट करना है, कौन सी जा रही है, कौन सी कब जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो जैसे Delhi की फ़्लाइट जा चुकी है उसके बारे में बात करेंगे और कौन सी जाने वाली है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कुछ इंटरनेशनल न्यूज़। देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये न्यूज़ आ रही है कि जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ India है, Delhi एयरपोर्ट है और कुछ एयरपोर्ट्स हैं India के जो कि ये दावे कर रहे हैं कि हम रिजम्पशन के लिए तैयार हो गए हैं दोस्तों। तो देखिए ये दावे एक तरह से सच हैं, लेकिन इन दावों का ये मतलब कोई नहीं निकलता कि गवर्नमेंट International Flights स्टार्ट करने वाली है दोस्तों। क्योंकि देखिए आपको याद होगा एक महीने पहले चेन्नई ने भी सबसे पहले ये बात निकाली थी कि हम लोग भी तैयार हैं, लेकिन आज तक वहाँ पे इंटरनेशनल फ़्लाइट स्टार्ट नहीं हुई है। देखिए एयरपोर्ट जब स्टार्ट है तो इसका ये मतलब होता है कि उसकी जो बेसिक नीड्स हैं, बेसिक प्रिपरेशन है, वो पूरी तरह से तैयार है फ़्लाइट चलाने के लिए। इसका ये मतलब नहीं है कि गवर्नमेंट इंटरनेशनल इंटरनेशनल फ़्लाइट चलाएगी दोस्तों। लेकिन हाँ, हो सकता है कि इंटरनेशनल फ़्लाइट्स अगर गवर्नमेंट को चलानी होगी तो वो चलाएगी, उसका इस बात से कोई भी मतलब नहीं है दोस्तों। आ, दूसरी चीज़ दोस्तों ये है कि गवर्नमेंट ने ये क्लियर किया है कि अनलॉक टू के अंदर International Flights स्टार्ट होंगी। दोस्तों ये जो फ़्लाइट्स हैं वो एक साथ स्टार्ट नहीं होंगी, फेज़ मैनर में स्टार्ट होंगी, पहले कम होंगी फिर उसके बाद बढ़ती जाएंगी। तो गवर्नमेंट एक बार में ही सारा प्रेशर नहीं डाल सकती, क्योंकि देखिए जो आपको शायद अंदाज़ा नहीं होगा कि जो एयरपोर्ट्स जो India में अभी प्रेशर झेल रहे हैं, देखिए वो केवल फ़्लाइट्स का नहीं है, पहले वहाँ पर टेस्ट हो रहे हैं, टेस्ट होने के बाद आदमियों को स्टेट वाइज डिफरेंट डिफ्रेंशिएट किया जा रहा है, डिफ्रेंशिएट करने के बाद उनको स्टेट वाइज बिठाया भी जा रहा है उनकी गाड़ियों में या बसों का इंतज़ाम करके। तो ये सारा जो प्रेशर है वो गवर्नमेंट के ऊपर है। और कि जिस तरह से वो कोविड नाइन्टीन का टेस्ट अगर पॉजिटिव निकलता है या नहीं भी निकलता है तो उनको वो चौदह दिन का जो क्वारंटाइन है या सात दिन का जो क्वारंटाइन रहता है उनका, तो उसको वहाँ पे उस स्थान तक पहुँचाया जाता है। तो वो भी ज़िम्मेदारी पूरी गवर्नमेंट की ही रहती है। भले ही जो पैसा है, जो खर्चा है वो उस आदमी का रहता है, लेकिन जो ज़िम्मेदारी होती है जो जो उनको पहुंचाने की, उनको किस तरह से कहाँ पर जाना है, तो ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट निभाती है। तो दोस्तों इतना आसान नहीं है। अगर एक साथ इंटरनेशनल फ़्लाइट स्टार्ट हो जाएगी तो थोड़ा सा शुरुआत में जो कंट्रोल करने में बहुत ही मुश्किलें होने वाली हैं गवर्नमेंट को, तो इसलिए वो एक साथ स्टार्ट नहीं करेंगे, फेज़ वाइज ही करना पड़ेगा दोस्तों।
दोस्तों, एक न्यूज़ आ रही है एतिहाद एयरवेज से। देखिए, ये सात भारतीय शहर सहित पंद्रह और जगह के लिए सोलह जुलाई से उड़ान भरेगा। ये न्यूज़ पक्की है और देखिए ये कहाँ कहाँ के लिए भरेगा और किस तरह से भरेगा मैं आपको बताता हूँ। एयरवेज़ ने कहा जुलाई के दौरान हम दुनिया भर में चालीस से अधिक गंतव्यों के लिए उड़ान भरेंगे। देखिए इसमें बेंगलुरु, चेन्नई, Delhi, Hyderabad, कोची, कोझिकोड, Mumbai के लिए भारतीय शहरों के लिए भी उड़ानें संचालित करेगा। तो देखिए ये सोलह जुलाई से एयरवेज़ मालदीव के लिए भी प्रस्थान करेगा दोस्तों, तो ये आप नोट कर लीजिए। और इसमें यूरोप के लिए यह सोलह जुलाई से बेलग्रेड, इस्तानबुल, मैनचेस्टर, म्यूनिख और डसेलडोफोर्ड के लिए भी उड़ान भरेगा दोस्तों। आ, दोस्तों इस एयरलाइंस की एक नई बात देखिए ये सामने निकल के आई है कि इन्होंने बोला है कि यात्री प्रस्थान से 30 घंटे पहले अपनी सीटों की ऑनलाइन जांच कर सकते हैं। और देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि यात्रियों को हवाई अड्डे की यात्रा करने से पहले कोविड नाइन्टीन के परीक्षण की आवश्यकता नहीं है दोस्तों, क्योंकि ज़्यादातर हम देख रहे हैं कि सारी जो एयरलाइंस हैं उसमें कोशिश की जाती है कि परीक्षण पहले करवा लें, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों इसके बाद न्यूज़ एक बड़ी न्यूज़ है। देखिए ये अगले छः महीने तक पी ए आई ए की उड़ान पर लगी रोक। देखिए आपको पहले से ही पता होगा जो पाकिस्तान की जो एयरलाइंस है उसमें कई जो सारे जो पायलट्स हैं उनके जो लाइसेंस हैं बोगस निकले हैं, तो सरकार ने उन पर रोक लगा दी छः महीने के लिए दोस्तों। ठीक है। अब बात आती है दोस्तों कि कोविड नाइन्टीन का जो टेस्ट है वो कहाँ कहाँ होगा। तो देखिए अभी जो साइट्स पर दिखाई दे रहा है वो क्लियर डायरेक्शन में कुछ नहीं है, बस ये है कि जो स्मार्ट सर्विसेज डॉट जो साइट है, जो ICA वाली साइट है, उसके ऊपर ये जानकारी आएगी कि 106 देशों में, 106 सिटीज़ में, सॉरी 106 सिटीज़ में 17 देशों में ये कोविड सेंटर्स या लेबोरेटरी आप कह लीजिए ये बताई गई है ICA से। लेकिन अभी इसकी ओपन जानकारी अभी कोई भी नहीं आई है कि ये सेंटर्स कहाँ हैं और कैसे हैं। तो मैं ऑलरेडी चेक कर चुका हूँ, कस्टमर केयर पर कॉल भी किया था, उन्होंने बताया कि देखिए ये जानकारी आएगी। तो देखिए दोस्तों अभी तक तो ये जानकारी है नहीं कि वो सेंटर्स कहाँ हैं। तो दोस्तों अब फ़्लाइट्स की बात करते हैं जो कि यहाँ से Ahmadabad और Delhi जा चुकी है। आप लोगों के प्यार और साथ की वजह से दोस्तों साढ़े तीन सौ लोगों को India भेजा जा चुका है और, और भी लाइन में हैं दोस्तों। और ये आपको अच्छी तरह पता है कि हम कितने लोगों पे कॉल कर रहे हैं। लगातार इस चैनल की मदद से लगातार कॉल जा रही हैं दोस्तों। हाँ देखिए हो सकता है कि आपके पास हो सकता है कुछ लोगों को ना गई हो दोस्तों, क्योंकि देखिए डेढ़ दो हज़ार लोगों को डेली कॉल करना इम्पॉसिबल है। तो कुछ देखिए क्रिटिकल सिचुएशन के हिसाब से हम देखते हैं उन लोगों को कॉल की जाती है और ये भी देखा जाता है कि फ़्लाइट की जो सीट्स हैं वो किस तरह से फिल हो रही हैं। देखिए अगर किसी के एक सौ अस्सी सीट्स में से 120 हो चुकी हैं तो वो 60 लोग पहले देखे जाते हैं, क्योंकि अगर केवल 20 ही लोग हैं तो वो पता है कि अभी फ़्लाइट नहीं जाएगी, तो उसकी प्रायोरिटी दोस्तों देखी जाती है, जहाँ के लोग ज़्यादा होते हैं पहले वहाँ के फ़्लाइट इंतज़ाम किए जाते हैं, क्योंकि जो अप्रूवल है वो बहुत ही मुश्किल हो गया है आज की डेट में, क्योंकि जो गवर्नमेंट है उसने पहले एम्बेसी, फिर सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर स्टेट गवर्नमेंट की भी उन्होंने एक अप्रूवल की परमिशन और बढ़ा दी है दोस्तों, जिससे कि और टाइम लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए अभी जो फ़्लाइट हम कर रहे हैं वो है Delhi की, Mumbai की, Punjab की और Lucknow की दोस्तों, Hyderabad भी है उसमें। तो ये चार पांच जो डेस्टिनेशन है इन्हें आप नोट कर लीजिए। आप कॉल भी कर सकते हैं, नंबर मैंने ऑलरेडी हर वीडियो में ज़्यादातर दे रखा है दोस्तों। तो और देखिए ये देखिए ये कुछ पिक्चर्स हैं दोस्तों जो कि अभी अभी जो रिसेंट फ़्लाइट अभी एक देखिए उस दिन मैंने एक वीडियो बनाई थी एयरपोर्ट पे जाके, वो थी Ahmadabad की दोस्तों। इस बार एयरपोर्ट की भी परमिशन नहीं मिली कोविड नाइन्टीन के जो रूल्स वगैरह हैं तो अंदर जाने की, लेकिन कुछ लोगों को परमिशन मिली, वो गए। तो देखिए कुछ लोगों के चेहरों पर कितनी हंसी है और कितने खुश हैं कि वो इतने महीनों बाद अपनी फैमिली से मिलेंगे। ये काम और दोस्तों प्रेशर, ये दोनों चीज़ें बहुत बढ़ती जा रही हैं। तो जो पूरी टीम है वो दिन रात काम कर रही है। ठीक है दोस्तों, तो आप अगर कॉल नहीं भी आता है तो थोड़ा वेट करिए। और मेरी ये रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर कॉल आता है तो आप उसका आंसर करिए कि आपको जाना है या नहीं जाना है। प्लीज़ कॉल भी उठाइए, क्योंकि बहुत सारे लोग तो कॉल उठा ही नहीं रहे दोस्तों, मोबाइल नंबर गलत है कई चीज़ों का, तो कॉल करते करते देखिए काफ़ी कन्फ्यूज़न होता है फिर कि ये जो बंदा है वो जाएगा नहीं जाएगा, क्या होगा। तो देखिए प्लीज़ कंफर्म कर दिया करिए, क्योंकि देखिए अगर आप नहीं जाना चाहते या आप किसी कारणवश फंसे हुए हैं तो दूसरा आदमी चला जाएगा आपकी जगह पर, लेकिन वो सीट वेस्ट नहीं होगी दोस्तों। ठीक है, तो इससे जो मुसीबतें हैं लोगों की और बढ़ रही हैं, घट नहीं रही। तो आप प्लीज़ कंफर्म हो जाइए कि आपको जाना है या नहीं जाना है। अगर जाना है तो आप कंफर्म कर दिया करिए उनको। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों अगर आपने फॉर्म भरा है तो प्लीज़ हमेशा तैयार रहिए जाने के लिए, क्योंकि ऐसा देखिए जो अप्रूवल होता है ना वो बता के नहीं मिलता दोस्तों। वो अप्रूवल हो सकता है कि दसवें दिन भी मिल जाए, हो सकता है पंद्रह पंद्रहवें दिन भी मिल जाए। तो दोस्तों जैसे ही अप्रूवल होता है फ़्लाइट अगले एक या दो दिन में जाती है। तो प्लीज़ आप तैयार रहिए हमेशा अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो देखिए अगर दोस्तों अगर आपको जाना है Lucknow, Delhi, Punjab, Hyderabad, Mumbai, तो प्लीज़ कांटेक्ट करिए जो मैंने नंबर दिए हुए हैं। अगर आप पर कॉल नहीं आती तो आप भी कॉल कर सकते हैं। ठीक है, आप पूरी बातें कर सकते हैं कि क्या कब फ़्लाइट जाएगी, कैसे जाएगी, कैसे आपको टिकट बुक करनी है, कैसे आप टेस्ट कराएंगे या नहीं कराएंगे। ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों देखिए, जो वंदे भारत मिशन की जो फ़्लाइट्स थी air india express में वो फुल हो चुकी हैं पहले एक दो घंटे में ही, कल ही तो वो सारी सोल्ड आउट हो चुकी हैं। उसके अलावा जो फ़्लाइट्स हैं वो केवल एक ही ऑप्शन बचता है चार्टर फ़्लाइट्स का। तो देखिए वो आपको जहाँ से भी अच्छी लग रही है, चाहे वो के एम सी सी हो, चाहे वो पूर्वांचल हो, चाहे वो प्लूटो हो, चाहे वो और कोई कंपनी हो, ठीक है। तो जहाँ से आपको अच्छा लगता है वहाँ से आप करिए। तो और जैसे आप जल्दी जा सकते हैं वैसे जाइए दोस्तों India, क्योंकि आपको फैमिली से मिलना बहुत ही ज़रूरी है। जो लोग चार महीने से पाँच महीने से यहाँ पर फंसे हुए हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको इस चैनल पर थोड़ी सी भी नॉलेज मिलती है और आपको लगता है कि इस चैनल के माध्यम से काफ़ी लोगों की हेल्प हो रही है और कोशिश की जा रही है और जो टीम है पूरी दिन रात मेहनत कर रही है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब तो बनता है। तो सो दोस्तों चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और उसके साथ प्लीज़ बेल आइकन भी दबा दीजिए दोस्तों, ताकि आपको अपडेटेड जो वीडियोस हैं वो कंटिन्यूसली आपको मिलती रहें, नोटिफिकेशन जाता रहे आपको। Thank you very much दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.